रक्षे बंदन के किवाद आ चुटी है जन्माश्ट में तो हम बनाएंगे अब चन्माश्ट में स्पेशल रेशिपीज तो आज जो मैं चन्माश्ट के जुआ बना करके त्यार करने वाले हैं बन करके तयार करने वाले हम कि Until that पर्फेक्ट मेवा पाक करने एक दम खुस-खुस बनेगा जो खाने में मज़ेदार शीज होती है इसका खुस-खुस बन ऐसा चिप-चिपा साथ बिल्कुल नहीं बनने वाला ऐसा नहीं होगा कि सेट नहीं हो बहुत ही पर्फेक्ट तरीके से मैं आपको बताऊंगी किस तरह से आप घर पे मेवा पाक बन अंदर से सॉफ्ट रहेगा सेट रहेगा तो चलिए शिरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना तो जिस भी परतन में आपने इसको सेट करना है तो यहां पर यह सबसे इंपोर्टन काम है ऐसा नहीं है कि बस ऐसी वीडियो बढ़ा करने के लिए मैं दिखा रही हूं आपको नह जख लेना नहीं तो फिर टाइम नहीं मिलता है अब आज मैं आपको बताऊं आधा नारियल से भी कम मैंने आज यूज किया है पचास ग्राम भी नहीं होगा मुस्कल सी नारियल सिर्फ इस नारियल से मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप जो है जो मेवा पाक है वो सकते हैं और इतना सारा बन करके त्यार हुआ था तो पहले देखिए आपको इसे कद्दू कस करना है इसके लिए आप डेसी किटिट कोपोनेट बिल्कुल भी यूज मत कीजेगा थोड़ी सी महनत कीजेगा और नारियल को कद्दू किजेगा अब यहां पर घी हम लेंगे सि यहां पर जो काजु बदाम किसमें से ले सकते हैं तो जैसे मालेजेगे 10-12 आपने काजु ले लिया या 10-12 बदाम ले लिया उसे साब से आप जो है तीनों चीजों को ले लिए बिल्कुल धीमी आज पर सबसें पॉर्टन जीज ड्राइफरूट को हमेंसा बिल्कुल धीमी आज पर रोष्ट कीजिए इससे बढ़िया रोष्ट भी होते हैं और जलते भी नहीं है तो यहां पर राइफरूट हमने निकाल लिये हैं इसके बाद यह हमने मस्क मैलन सीट्स डाला है एक तिहाई का प्याने की खर्बूजे के बीच यह तो डलता है तो यहां पर आप वीच को थोड़ा सा रोष्ट कर लिजे और इसके बाद नरियाल भी डाल दीजे अब नरियल को थोड़ा सा रोष्ट होने में वक्त लगलेगा तो 3 x 4 मिनट में तो गिज़े आप Parents की जया representatives harder 2 Tb Spoon जितनना मैं तो दाना टाल दाना- जो पापी सीत्स कwell तो टाली भी सिrhiken स्पेट करें एक गुत मैं उ इसे में ने मुपनी सराइब च narrative जो मेवे पाक का असली मज़ा आता है कि आप इसमें कम से कम 5-7 तरीकी की ड्राइफूरूट डालो तब असली मज़ा आता है और मुझे इसमें किसमिस का जो स्वाद है वह बहुत अच्छा लगता है किसमिस अगर आपको पसंदो कोई प्रॉब्लम नहीं है तो किसमिस जरू डालेगा और इस तरीके से एक तोड़ करके मखाना देख लीजिए हमेसा चेक कर लीजिए कि अच्छी से रोस्ट हुआ है कि लगता तो है बड़े हलके से हैं फटाफट हो गए होंगे लेकिन नहीं हो कि यहां इसमें क्या कर लिए किसमिस को बिलकोल ऐसे ही रहने दूँगी तो यह देखिए मैंने उस्प्रॉब्लम और जिसमें मैं सारे इंग्रीडिटन निका लेते हैं उसमें इसे भी शामिल कर देंगे और यह जो किसमिस मैंने अलग निकाली था इन्ऑ इसमें तो यहां पर एक कप मैंने चीनी डाली है थोड़ी सी बड़ी कढ़ाई लीचेगा और एक कप चीनी में हम इसमें आधे कप जितना पानी राट कर देंगे तो देखे जो मार्केट में मिलता उसमें चीनी चीनी जादा होती है और ड्राइफ रूट बगरा तो बहुत कम होते हैं लेकिन हम लोग घर पर बना रहे हैं तो एक दम अच्छी कॉइंटिटी में बनाएंगे ना चीनी जादा होगी ना ड्राइफ रूट जादा होंगे पकाना होगा तो आपकी एक तार की चाशनी बन करके तियार हो जाती है आपको चेक करने की जरुवत नहीं है सिर्फ तीन मिनट के लिए आप धीमी आज पे चीनी की घुल जाने तक पका लिए लेकिन फिर भी अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो आप चेक कर सकते हैं तो बहुत करम हैं अगर यह पे लगाएंगे तो में दुए टार ग पाएंगी हैं फिर दूख एमस हां फिर भांट भी मुरी तो ढूट को टगसेशना है तो एक तार बन औरिया हैं अपने सारे इंग्रिडिनट करने अथ है subtile को पर देगा है तो ग घएपन पहलत हैं एक प Butul विखने चाषनी पर्फेक्ट नहीं लेते हैं तो बन जाता है और वह मतलब भी दोता है तो बिल्कुल धियान रखेगा कि एक तार की चाषनी लेने के बाद आपनी गैस को बंद कर देना है कि अगर आप नहीं बंद करेंगे तो सारा मटेरियल इसी में उटेक है तो अब इतनी गरम है कि आप 102 मिनट मिलाएंगे से तो यह बिल्कुल जमने वाली कंसिस्टेंसी पर आ जाएगा तो बस मैंने इसे प्रॉपर ली अच्छे तरीके से मिला लिया है एक सी दो मिनट से जादा बिल्कुल नहीं चलाओंगी और बस यह बहुत जादी से यह सेट होने लगे और देखेंगे आप बहुत ही बढ़ियां आपका यह जो मेवा पाक है वो बनकर के त्यार होगा तो बस एक से दो बातों का ध्यान रखेगा बहुत ही कम घी में कम इंग्रीडेंट में आप मेवा पाक बना ले जाएंगे कोई बहुत कठिन काम नहीं है बहुत इजी है बस तोड़ा सा चाशनी का ध्यान रखेगा और जो जो बाते मैंने आपको वीडियो में बताई है उसका ध्यान रखेंगे तो फटाफट से बन जाता है अब इसे मैंने कट कर दिया है तो यह देखिए अपने हिसाब से आप कर लीजेगा अचा एक बात मैं बता दो पूरी तरह करेंगे इतने परफेक्ट नहीं कटेंगे अब कृष्ण जी को कोई भोग जो है हम नहीं लगा सकते बगैर तूलसी पत्ती चड़ाए तो तूलसी पत्ती रख दीजे तो यहां पर पिस्ते की जगह मैंने तूलसी से ही गानिश कर दिया है और आप यह देखिए मेरे एक बीरित अगर जाता है आप कुछ भी उननिष बीस होता है तो आप मुझे कोमेंट कर सकते हैं या फिर अगर आप को प dental कर सकते हैं तो आप मुझे equilibrium कर सकते हैं Instagram ऐई आपको description box में मिल जायेगी इता है इसी तरीकी TV